27 अप्रेल को उदे होंगे देव गुरू भरस्पती इन तीन राशी के जातकों को रहना होगा सावधान नमश्कार मेरे शम आप देख रहे हैं N27 भक्ती ये तो हम सब जानते ही हैं देव गुरू भरस्पती अस्त अवस्था में ही 22 अप्रेल को मेश राशी में प्रवेश कर चुके हैं वही 27 अप्रेल को गुरू उदे होने जा रहा है गुरू उदे से कुछ राशी के जातकों को सतरक रहने की जरूरत है गुरू उदित होते ही इन तीन राशी के जातकों को जीवन में मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है आईए जानते हैं कि वो तीन राशी कौन सी है वरशब राशी इस राशी के जातकों के लिए देव गुरू, दौधंश भाव में उदे होने जा रहे हैं इस दोरान जातकों को अधिक खर्चों का सामना भी करना पड़ सकता है आपकी राशी में सूरिय, राहू और बुध पहले से ही वराजमान है ऐसे में आपको इस समय आर्थिक चीजों के साथ होश्यारी से चलना होगा आपको इस गोचर के दोरान अपने स्वास्ते का भी पूरा ध्यान रखना होगा खास तोर से वो जातक जिने मदु में है या जिने लीवर से जुड़ी परिशानिया है इस समय आपको ये सला दी जाती है कि आप अपनी पतनी से किसी भी प्रकार की बहजबाजी ना करें देखी जा सकती है इसके अलावा आप अपनी अवास को धीमी रखे किसी भी प्रकार का कोई भी कारी इस्थल पर अगर टकराव हो तो गलत बयान बाजी करने से बचे वरना आपके उच्छ अधिकारी आपको डंडित कर सकते हैं इस समय आपको अपने ससराल पक्ष से कोई भी आर्तिक लेंदेन नहीं करना है वरिश्चिक राशी इस राशी के जातकों के लिए देव गुरु छटे भाव में उदे होने जा रहे हैं जिसे शत्रु का भाव कह जाता है ऐसे में आपको इस समय अपने शत्रु द्वारा समस से जुड़ी बीमारी से आपको दो चार होना पड़ सकता है इस समय आपको ये सला दी जाती है कि अपनी प्रस्नल बात किसी से भी शेर ना करें उमीद है आपको आज की हमारी वीडियो पसंद आई हो ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए जुड़े रहें ट्वेंटी सेवन भक् करेंट